Hello friends, welcome to Quant Study. कैसे हैं आप सब? आज हम करने जा रहे हैं हमारे मैथ्स में प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर का फिफ्थ पार्ट, जो कि होगा उसका फाइनल पार्ट, और इसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर भी होगा टोटली ख़त्म। आज का पार्ट भी होगा डिस्काउंट के कंसेप्ट्स पर। कंसेप्ट बेसिकली आप पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हो और उसके बेस पे क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर चुके हो। आज मैं पाँच क्वेश्चंस और लेकर आया हूँ आपके लिए, जिससे आपका कंसेप्ट और स्ट्रॉन्ग हो जाए और आपकी स्पीड बन जाए। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो शुरू करते हैं बिना किसी देर के। हमारा पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है। आज के जो सेशन है पांच क्वेश्चन मैं दूंगा, उनमें आपको मैं ऑप्शंस प्रोवाइड नहीं करूंगा। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं, इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। जो भी आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपका अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ, जो मैंने क्वेश्चन सॉल्व किया है वो बिल्कुल सही है, मुझे ऑप्शंस की ज़रूरत नहीं है इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए। ठीक है, तो आज कॉन्फिडेंस बिल्ड करने का भी एक तरीके का सेशन है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। The MRP of an article is fifty percent above its CP. अगर सीपी हमारी है हंड्रेड तो एमआरपी हो जाएगी उसकी वन फिफ्टी। इतना हमें फर्स्ट लाइन से पता चल गया। When the MRP and SP are increased by twenty percent the profit is doubled. MRP और एसपी जब ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज होंगे तो हमारी जो प्रॉफिट है वो डबल हो जाएगा। ठीक है, if the original MRP is इतना, अच्छा अब हमने वन फिफ्टी दी थी ना वैल्यू, डबल कर दो, थ्री हंड्रेड है हमारे पास ओरिजिनल वैल्यू, तो हमारी सीपी होगी टू हंड्रेड। तो बेसिकली हमारा क्वेश्चन क्या बना, सीपी है हमारी टू हंड्रेड, एमआरपी है हमारी थ्री हंड्रेड। ठीक है, अच्छा इसकी कोई इन दोनों के बीच कोई एसपी होगी और उस एसपी पे हमें पी का प्रॉफिट हुआ होगा, हमें नहीं पता अभी वो क्या चीज़ होगी। ठीक है, इन्होंने कहा है नेक्स्ट लाइन में कि एमआरपी अगर बीस परसेंट से इंक्रीज कर दी जाए, अब तीन सौ का बीस परसेंट क्या होगा, साठ। इंक्रीज करने की बात चल रही है कि एमआरपी हो गई थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी, ये न्यू वाली एमआरपी है, न्यू वाली एमआरपी आ गई हमारे पास थ्री सिक्सटी, और एसपी भी जो है वो पहले थी सिंपल नॉर्मल एसपी, अब वो बीस परसेंट से इंक्रीज हुई, यानी कि one twenty by hundred SP बन गई न्यू वाली, यानी कि अब वो वन पॉइंट टू एसपी बन चुकी है। वन पॉइंट टू एसपी बनने के बाद हमारा जो पी प्रॉफिट था वो हो गया टू टाइम्स पी। ठीक है, इतनी चीज समझ आई। तो हम इसका एक चार्ट बना लेंगे। चार्ट कैसे बनाएंगे, सीपी, एमआरपी और एसपी और प्रॉफिट, ओल्ड न्यू। सीपीआई हमारी टू हंड्रेड, न्यू भी सीपी टू हंड्रेड ही रहेगी, सीपी कभी चेंज नहीं होती। एमआरपी थी हमारी थ्री हंड्रेड, न्यू हो गई हमारे पास थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी। एसपी थी हमारे पास ओल्ड एसपी और न्यू होगी हमारे पास वन पॉइंट टू एसपी। प्रॉफिट था हमारे पास पिछला पी और न्यू हो गया टू टाइम्स पी। अब हम प्रॉफिट पे काम करेंगे तो हमें फिलहाल के लिए एमआरपी देखने की जरूरत नहीं है। प्रॉफिट क्या होता है, सबसे पहली चीज़ आती है प्रॉफिट क्या होता है, एसपी माइनस सीपी। तो प्रॉफिट आ गया एसपी माइनस सीपी क्या है टू हंड्रेड। नेक्स्ट न्यू प्रॉफिट है हमारे पास two times P, SP माइनस टू हंड्रेड, ये चीज़ आ गई, ठीक है। तो हम एक चीज़ करते हैं, इसमें से प्रॉफिट एलिमिनेट कर देते हैं। प्रॉफिट एलिमिनेट कैसे करेंगे कि हमने फर्स्ट वाली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारी फर्स्ट वाली इक्वेशन बन गई two P is equals to two S P minus four hundred, और सेकंड वाली इक्वेशन तो हमारे पास एज इट इज़ ही नीचे आ जाएगी two P is equals to one point two S P minus two hundred. अब माइनस कर देंगे, माइनस माइनस, और ये माइनस वाला प्लस हो जाएगा, ठीक है। टू पे से टू पे गया, इस तरफ आया zero is equals to zero point eight S P minus two hundred. अब इस चीज़ को सॉल्व करेंगे, हमारे पास आ जाएगा zero point eight S P is equals to two hundred, eight S P is equals to two thousand, two fifty आ गया हमारा एस पी, एस पी आ गया हमारा टू फिफ्टी। तो अब हम इनकी वैल्यूज़ डाल देंगे इनकी वाली जगह। इस वाली पोजीशन पे आएगा टू फिफ्टी, इस वाली पोजीशन पे आएगा one point two into two fifty. Two fifty into one point two क्या होगा, twenty five into twelve basically. Twenty five ten ज़ा होता है टू फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव टू ज़ा होता है फिफ्टी, तो टू फिफ्टी का वन पॉइंट टू आ गया थ्री हंड्रेड, ठीक है। ये वैल्यूज हमें पुट करनी है। तो वैल्यूज पुट करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। हमारी ओल्ड एसपी आ गई टू हंड्रेड फिफ्टी, न्यू एसपी आ गई थ्री हंड्रेड। हमें ओरिजिनल एसपी निकालनी थी तो टू फिफ्टी हमारा आंसर होना चाहिए। एक बार इसे वेरीफाई करके देख लेते हैं। सीपी थी टू हंड्रेड, एसपी है टू फिफ्टी, प्रॉफिट आया आपका फिफ्टी का, सीपी है टू हंड्रेड, एसपी है थ्री हंड्रेड, प्रॉफिट आया आपका हंड्रेड का। तो आपको दिख रहा है कि प्रॉफिट जो है टू पी हो रहा है, पहले था फिफ्टी, उसका डबल हुआ हंड्रेड हो गया, आपका क्वेश्चन भी वेरीफाई हो गया, तो टू हंड्रेड एंड फिफ्टी आ गया आपका फाइनल आंसर। देखा कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है, कैसे क्वेश्चन वेरीफाई करना है, सब मैंने आपको एक ही क्वेश्चन में दिखा दिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एमआरपी ऑफ आर्टिकल है इतना, if shopkeeper allows a discount of ten percent he still gains eight percent. फिलहाल इसी पर काम करते हैं। डिस्काउंट दिया है टेन परसेंट का, उसके बावजूद भी प्रॉफिट हो रहा है एट परसेंट, वन बाई टेन, और ये आ गया आपके पास eight by hundred which is equals to two by twenty five. अब देखिए डिस्काउंट है, एम आर पी आ गई आपकी टेन, डिस्काउंट है आपका वन, एस पी आ गई आपकी नाइन। यहाँ पर प्रॉफिट की बात चल रही है, सी पी आ गई आपकी ट्वेंटी फाइव, प्रॉफिट हो रहा है टू का, एस पी आ गई आपकी ट्वेंटी सेवन। यहाँ पर नाइन है, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन है, तो क्लियरली हमें ट्वेंटी सेवन को इक्वल बनाने के लिए ये जो ऊपर वाली इक्वेशन है इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। तो ऊपर वाली इक्वेशन को जब हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी एमआरपी हो जाएगी थर्टी, एसपी हो जाएगी ट्वेंटी सेवन। तो आपकी एसपी कॉमन हो चुकी है। तो आपको क्या अब इन्होंने क्वेश्चन में कहा है कि डिस्काउंट अगर नहीं दिया जाएगा तो हमें प्रॉफिट परसेंट निकालना है। देखिए अभी तक हमने 480 यूज़ भी नहीं किया और बिना 480 यूज़ के ही हमारा आंसर आ जाएगा, क्योंकि परसेंटेज में और रेशियो में हमें एग्जैक्ट नंबर पे, एग्जैक्ट वैल्यू पे काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब उन्होंने कहा है कोई भी डिस्काउंट अलाउ नहीं किया गया। जब कोई भी डिस्काउंट अलाउ नहीं किया जाता है तो एसपी होती है एमआरपी के बराबर। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था SP is equals to MRP जब जीरो रुपीज़ का डिस्काउंट हो, तो एसपी ही, यही जो एसपी है हमारी एमआरपी हो जाएगी, तो ये 27 हमारा हो जाएगा 30, सीपी था हमारा 25। उन्होंने पूछा है प्रॉफिट बताओ, 5 का प्रॉफिट हो रहा है सीपी पे इंटू हंड्रेड, तो 20% आ गया हमारा प्रॉफिट। ये 5 प्रॉफिट है जब हमारी एसपी 30 आ गई यानी एमआरपी के बराबर आ गई, ये है सीपी, 100 से मल्टीप्लाई किया परसेंटेज आ गई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A dishonest shopkeeper promises to sell cloth at CP but uses 90 centimeter rod for measuring 100 centimeter. उसने फ्रॉड कितने का किया? फ्रॉड किया उसने 10 सेंटीमीटर का, वही था उसका प्रॉफिट। ठीक है, जो फ्रॉड होता है वही प्रॉफिट होता है। ये वाले मैं क्वेश्चन आपको करा चुका हूँ हमारे, अ, पार्ट थर्ड में। ठीक है, नेक्स्ट चीज उन्होंने कितना, अब उसने 10 का फ्रॉड किया तो उसने बेचा कितना होगा? उसने बेचा होगा 90 सेंटीमीटर इंटू 100 कर दोगे उसकी गेन परसेंटेज आ जाएगी। वन बाय नाइन किसके बराबर होता है? Eleven point one one percent के बराबर, तो eleven point one one percent आ गया इसका आंसर। क्वेश्चन क्या था, कितनी जल्दी सॉल्व कर लिया, सेकंड्स में सॉल्व हुआ क्वेश्चन, सेकंड्स में। एक बार आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। ऊपर हमने डाला फ्रॉड, नीचे हमने डाला कि उसने फ्रॉड किया तो कितना बेचा है, 10 सेंटीमीटर तो वो बचा गया ना, 100 में से 10 सेंटीमीटर वो बचा गया क्योंकि उसने तो बेचा ही 90 सेंटीमीटर, तो डिनोमिनेटर में आएगा जितना उसने बेचा, न्यूमिनेटर में आएगा जितना उसने फ्रॉड किया, 100 से मल्टीप्लाई करोगे आपका आंसर आपके सामने होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। If difference between two one discount of 30% and two successive discount of इतना इज इतने रुपीस। हमारे पास एक परसेंटेज दी हुई है, ये डिस्काउंट की, डिस्काउंट की परसेंटेज है हमारे पास 30%, सक्सेसिव डिस्काउंट है 20 10। ठीक है, ऐसे वाले क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, जब ऐसे वाले सक्सेसिव डिस्काउंट होंगे तो हम फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या था, x plus y minus x into y upon hundred, यानी कि thirty minus two, twenty eight percent का आ गया हमारा सक्सेसिव डिस्काउंट। डिस्काउंट 1 था हमारे पास 30% का, डिस्काउंट 2 है हमारे पास 28% का, इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो 2% आ जाएगा हमारा डिफरेंस।
Thirty minus twenty eight, two percent आ गया हमारा डिफरेंस। और इस डिफरेंस की वैल्यू दी हुई है इन्होंने वन सेवेंटी, यानी टू परसेंट की वैल्यू है वन सेवेंटी। हमें कितना निकालना है? हमें निकालना है एमआरपी ऑफ आर्टिकल। डिस्काउंट है, कोई PROFIT-LOSS नहीं है, तो एमआरपी खुद में होगा हंड्रेड परसेंट। यूजली क्या होता है, सीपी होता है खुद में हंड्रेड परसेंट, पर डिस्काउंट दिया हुआ है, यहाँ पर किसी प्रॉफिट या लॉस की बात नहीं कर रही, तो इस क्वेश्चन में सीपी की इंट्रोडक्शन होगी ही नहीं। जब डिस्काउंट दिया हुआ है तो एमआरपी होगा खुद में हंड्रेड परसेंट। टू परसेंट की वैल्यू है वन सेवेंटी, वन परसेंट की वैल्यू होगी एटी फाइव, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू होगी एटी फाइव हंड्रेड। एटी फाइव हंड्रेड आ गया आपका एमआरपी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A merchant observed that he earned a profit of SP of 7 kg sugar. तो प्रॉफिट है हमारा SP of 7 kg of sugar after selling 21 kg of sugar. अब देखिए प्रॉफिट किस पे निकलता है जब आप पूरा प्रोडक्ट बेचते हो। पूरा प्रोडक्ट कितना है? 21 kg का। अब एक चीज बताइए प्रॉफिट क्या होता है? प्रॉफिट होता है एसपी माइनस सीपी। पूरा प्रोडक्ट कितना था? 21 kg, यानी कि SP of 21 kg of sugar minus CP of 21 kg of sugar आ जाएगा आपका प्रॉफिट। और प्रॉफिट की वैल्यू दी हुई है SP of 7 kg of sugar. इसको हम इक्वेट कर दें अगर एसपी ऑफ 7 से, तो मैं कुछ गलत तो नहीं कर रहा? एसपी माइनस सीपी होता है प्रॉफिट। एसपी कितने की, सीपी कितने की, पूरे उसके बिजनेस की। पूरा बिजनेस कितना था? 21 केजी ऑफ शुगर का। 21 केजी ऑफ शुगर पे उसने कुछ प्रॉफिट कमाया, जिसको हमने यहाँ पर मेंशन किया है प्रॉफिट। अब क्वेश्चन में इस प्रॉफिट की भी एक वैल्यू दी हुई है, कितनी वैल्यू है? SP of 7 KG of sugar. तो यहाँ पर हमने लिख लिया एसपी ऑफ 7 केजी, इसको रिप्लेस किया, ये लिख दिया, बिल्कुल ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, एसपी को ले जाएंगे इस तरफ, सीपी को ले जाएंगे इस तरफ। CP into twenty one is equals to SP into twenty one minus SP into seven, तो हमारा आ जाएगा एसपी इंटू फोर्टीन। तो basically CP into twenty one is equals to S P into fourteen आ रहा है हमारा। CP divided by S P कर दे अगर हम, फोर्टीन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी वन आ जाएगा, यानी कि, अ, सीपी होगी हमारे पास 2 और एसपी होगी हमारे पास 3। एसपी ज़्यादा है, सीपी कम है, प्रॉफिट कितने का हुआ होगा? 1 का। इन्होंने पूछा हुआ है ratio of profit to CP, ratio of profit to CP, profit is to CP आ गया वन इज टू टू। इसी के साथ हमारा जो PROFIT-LOSS पूरा चैप्टर जो है वो होता है यहाँ पर ख़त्म। सारे कंसेप्ट इसमें कवर्ड हैं, अ, सारा जो क्वेश्चंस हैं, जितने क्वेश्चंस आते हैं हमारे एग्जाम में, जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा इन्हीं 5 वीडियोस में से मिलेगा, इसके बाहर से आपको कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इस चीज़ की मैं आपको गारंटी देता हूँ। तो हमारा चैप्टर हुआ आज ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.